आधुनिक भारतीय इतिहास यानी कि मॉडर्न हिस्ट्री के अंतर्गत भारत के समस्त गवर्नर जनरल और वायसराय की एक और नई वीडियो सेशन में आपका स्वागत है। This is Priyank और आज की वीडियो कम्प्लीटली डेडिकेटेड है Lord William Bentick के लिए। देखिए, Lord William Bentick जो कि गवर्नर जनरल रहा वो 1828 से लेकर 1835 तक रहा। अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियोस देखी हैं तो आपको बिल्कुल पता होगा कि ये किसके बाद जो है गवर्नर जनरल बना। ठीक है, अब देखिए ये ज़रूरी नहीं है, मसला ये नहीं है कि ये किसके बाद बना या इससे पहले कौन था, इसके बाद कौन था। ये भी ज़रूरी नहीं है कि ये कब से कब तक रहा, ऐसा नहीं पूछा जाता है। इंपॉर्टेंट ये है कि इसके कार्यकाल के दौरान इसने ऐसे कौन से महत्वपूर्ण कार्य किए या फिर ऐसी कौन सी महत्वपूर्ण घटनाएं जो घटित हुई इसके कार्यकाल के दौरान, वो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, अच्छा ये जो टॉपिक है भारत के समस्त गवर्नर जनरल और वायसराय, स्टार्टिंग में इसको ईजिली हम चीज़ों को कवर कर पाएँ इसके लिए मैंने इसको जो है बाई पार्ट्स थ्री टाइप में यहाँ पे चीज़ों को डिवाइड कर दिया गया था। ज़्यादा जानकारी के लिए जो है आप अपराइट कॉर्नर पर लिंक है, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो फर्स्ट पार्ट में हमने कहा था कि सत्रह सौ सत्तावन जो कि प्लासी का युद्ध हुआ, बंगाल पर अंग्रेज़ों का कब्जा हुआ, वहाँ से कहानी स्टार्ट हुई है। तो सत्रह सौ सत्तावन से अट्ठारह सौ सत्तावन तक पहला पार्ट हमने यहाँ पे बना दिया था गवर्नर जनरल के लिए। ठीक है, तो उसी क्रम में जो है आज बेंटिक के बारे में हम चर्चा करेंगे। पहले वो ट्रिक देख लेते हैं कि आ, वो जो टाइम पीरियड है सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन के बीच में कौन-कौन से गवर्नर जनरल बनेंगे। देखिए, लाइफ मैच बंगाल में हैशटैग दे दो सारे, ये हमारी ट्रिक है। कॉर्नर में जो जल रहा ला उसकी हैट उठा रे, बैटिंग आ गई चटकर तू भरता, डाल दो दो बासी ढोकला रे। तो इस तरीके की एक पोएम के थ्रू आप कह सकते हैं चीज़ों को याद रखेंगे। सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन के बीच में जितनी भी इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल बने वो ये हैं। ध्यान रहे गवर्नर जनरल ओनली, क्योंकि वायसराय इसके बाद बनेगा। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन के बाद वायसराय हुए हैं, उससे पहले गवर्नर जनरल हुए हैं। ठीक है, अब लाइव यानी कि रॉबर्ट क्लाइव के बारे में हमने जाना कि बंगाल का पहला गवर्नर बना वो। सेकंड नंबर में जो इंपॉर्टेंट है वॉरेन हेस्टिंग, इसको बना दिया गया था बंगाल का गवर्नर जनरल। फिर कॉर्नवालिस बना है जल रहा से वेलेजली। उसके बाद जो है हेड उठा रहे, हेड से हमने कहा कि आ, वो लॉर्ड हेस्टिंग। लास्ट वीडियो इसी के बारे में था। ठीक है, आज हम जो है थर्ड लाइन हमारी जो है वो है क्या है, बैटिंग आ गई चटकर तू भरता। तो बैटिंग यानी कि विलियम बेंटिक एग्जैक्टली इसके बारे में हम जानेंगे। देखिए इस लाइन में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे कवर होंगी, लाइक बेंटिंग से हम रिलेट कर सकते हैं विलियम बेंटिक को, राइट। बैटिंग से विलियम बेंटिक को हमने रिलेट किया। चट से हम कह रहे हैं कि चार्टर, यस charter act अपने आप में इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ तैंतीस की डेट। ठीक है, Lord William Bentick के साथ साथ ये डेट बिल्कुल आपके जहन में आ जानी चाहिए, अठारह सौ तैंतीस। उसके बाद भारता से हम रिलेट करेंगे भारत का, यानी कि समूचे भारत का पहला गवर्नर जनरल इसको बना दिया गया था, किसको, विलियम बेंटिक को।
आई होप चीज़ें क्लियर हुई होंगी। देखिए रॉबर्ट क्लाइव बंगाल का गवर्नर था, वॉरेन हेस्टिंग बंगाल का गवर्नर जनरल, अब इसको पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया charter act जब आया उसके दौरान। अब देखिए ये जो charter act है इस डेट को कैसे याद रखें। चार्टर को हमने रिलेट किया चट से ना, चट जो वर्ड है चट। अब ये चट से आपको थोड़ा सा एक साउंड लगेगा चाट, है ना, चाट जो हम खाते हैं। अब चाट आपका जो है दही बल्ले हो गया, आ, आ, आलू टिक्की खाते हो आप, गोलगप्पे हो गया, ठीक है। अब किसी ने कहा कि चलो इसका डायग्राम बनाओ, तो कैसे बनाएंगे? देखिए मैं बताता हूँ कैसे बनाएंगे। आप थ्री लिखिए, एक उल्टा थ्री ऐसे लिख दीजिए, सिंपल। थ्री लिखना है, एक उल्टा थ्री ऐसे, तो थ्री करना है एक ऐसे, थ्री करना है और एक उल्टा थ्री ऐसे, तो ये क्या बन गया, ये दही बल्ले बन गए। इसमें आप दही डालिए, चटनी डालिए, मीठी चटनी बन गई चाट, है ना। तो charter act, तो हमने क्या किया थर्टी थ्री, तो अट्ठारह सौ अपने आप आगे लग जाएगा, तो अट्ठारह सौ तैंतीस यहाँ पे हमारा हो चुका है और ये डेट हमें याद हो जाएगी। और ध्यान रहे अठारह सौ तैंतीस, अठारह सौ अपने आप आगे लग जाएगा, क्योंकि जब हमने वेलेजली को पढ़ा था ना, उसमें एक डेट आई थी सत्रह सौ निन्यानवे, आपको ध्यान में आएगा बिल्कुल। वेलेजली यानी कि टीपू सुल्तान को जला दिया गया, ऐसे हमने कहा ना उसकी मृत्यु कैसे हुई, तो सत्रह सौ निन्यानवे देखिए, तो वेलेजली के ही टाइम में जो है अट्ठारह सौ का टाइम पीरियड में वेलेजली आ चुका था। उसके बाद सारे अट्ठारह सौ में चलेंगे। विलियम बेंटिक का कार्यकाल आप देख सकते हैं, ये भी अट्ठारह सौ में ही है, है ना। तो इस तरीके से तो अट्ठारह सौ तैंतीस आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, देखिए कुछ और बातें इसके बारे में। अठारह सौ तैंतीस में charter act द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। इस प्रकार भारत का पहला governor general Lord William Bentinck हुआ। नेक्स्ट देखिए, इससे पहले इससे पहले वो क्या था, मद्रास का गवर्नर था। देखिए हर एक क्षेत्र में गवर्नर होता था, लेकिन टॉप में जो ऊंची पोस्ट जो होती थी वो गवर्नर जनरल की होती थी, ठीक है, लेकिन गवर्नर तो होती ही थी। तो मद्रास का गवर्नर था वो, कब था, अठारह सौ तीन में। अब इस टाइम की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अठारह सौ छह उन्हीं दौरान क्या हुआ, इसी के समय में ही वेल्लोर का सैन्य विद्रोह हुआ था और तब गवर्नर जनरल जो था, जो गवर्नर जनरल था वो सर जॉर्ज वार्लो था। देखिए मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया कि जॉर्ज वार्लो का कनेक्शन वेल्लोर से है ना, जॉर्ज वार्लो वेल्लोर, वार्लो वेल्लोर, बिल्कुल कनेक्ट करेंगे हम, ठीक है। तो जॉर्ज वार्लो के टाइम में वेल्लोर का विद्रोह हुआ था। अब इसको थोड़ा सा मैप के थ्रू समझ लेते हैं, यहाँ पर आपको एग्जैक्ट वेल्लोर की जो लोकेशन है वो समझ आएगी। देखिए ये है वेल्लोर और यहाँ पे है चेन्नई यानी कि मद्रास, बिल्कुल पास पास में ही है, थोड़ी सी ही पास में है। तो तमिलनाडु में पढ़ते हैं, तो एग्जैक्ट लोकेशन आप, अब, अब, अब आप देखेंगे तो आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि वेल्लोर कहाँ पे है, ठीक है। तो उस टाइम पे यहाँ पे कौन था, बेंटिक था अपना गवर्नर, है ना, अट्ठारह सौ छह की बात है ये। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो वेल्लोर का सैन्य विद्रोह कब हुआ था, अठारह सौ छह में हुआ था। तो ये सारी बात। अब देखिए अठारह सौ सत्तावन में वैसे हम ये कहते हैं कि जो सैन्य विद्रोह स्वतंत्रता संग्राम का अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था वो पहला था, है ना, लेकिन नहीं, देखिए अठारह सौ छह में वेल्लोर में भी इससे पहले एक ऐसा विद्रोह हो चुका था अंग्रेज़ों के खिलाफ। नेक्स्ट देखिए, अब हुआ क्या कि माथे पर जातीय चिन्ह ना लगाने, कानों पर बालियां ना पहनने, ऐसे कुछ नियम बना दिए थे अंग्रेजों ने, तो इनके ही खिलाफ वेल्लोर का जो सैन्य विद्रोह था वो भड़क गया, ठीक है। अब वहाँ के सिपाहियों को ये लोग कहते थे कि चलो कान कान में से बालियाँ हटाओ, ये सर पर टीका वगैरह नहीं, चोटी हटाओ, तो इससे जो है उनकी धार्मिक भावनाएं आहत हो गई और वहाँ जो एक सैन्य विद्रोह था वो हो जो हो गया 1806 में। तो ये बातें हैं कि वेल्लोर का विद्रोह के पीछे की क्या वजह है, तो ये है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अब Charter act के बारे में बात करते हैं। अभी हमने जानी जो जानकारियाँ हमने प्राप्त की हैं वो की हैं कि बैटिंग आ गई चट कर तू भरता, ठीक है। भरता यानी कि भारत का Governor general बेंटिक को, उससे पहले वो क्या था, क्या क्या हुआ है ना, वेल्लोर का विद्रोह हुआ, तो ये सारी चीज़ें हैं। और चट से चार्टर, अब Charter act के बारे में जान तो लिया हमने कि 1833 में हुआ था, डेट हमने याद कर ली ट्रिक के थ्रू, बट और चीज़ें क्या क्या थी इसमें देखिए, क्या क्या प्रावधान थे। Charter act आया, उसमें ये कहा गया कि कंपनी के सभी वाणिज्यिक अधिकार जो है समाप्त कर दिए गए। अब कंपनी के अधीन ये सारी चीज़ें हो रही हैं, कंपनी के अधीन ही सभी वाणिज्यिक अधिकार जो है समाप्त कर दिए गए। जो वायसराय बने हैं वो ब्रिटिश ताज के अंदर में सभी वायसराय बने, लेकिन जितने भी Governor general जो बने ये कंपनी के अधीन बने। साथ ही साथ कंपनी को अब केवल राजनीतिक कार्य करने के ही प्रावधान यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, Charter act केवल अकेला ही Charter act 1833 का नहीं है, इसके अलावा भी Charter act हैं। 1813 का लॉर्ड मिंटो का Charter act आया था और साथ ही साथ अट्ठारह में डलहौजी के टाइम में भी एक Charter act आया था। लेकिन बहरहाल अभी हमें केवल जो ध्यान देना है वो ये वाला देना है, यानी कि 1833 का है ना चार्टर। चार्टर यानी चार्ट, चार्ट बना दी थी ना इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से बनाई थी चार्ट। तो चटकर तू भरता 1833 का टाइम। नेक्स्ट देखिए, कुछ और बातें जान लेते हैं विलियम बेंटिक के बारे में। अब बेंटिक मैंने कहा बेंटिक इस तरीके से तोड़ दिया, इसमें एक वर्ड है बैन। अब बैन किया इसने कौन कौन सी चीज़ें की, देखिए बेंटिक ने अपने कार्यकाल में प्रतिबंध लगाए, कौन कौन से, देखिए सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया, ठगी प्रथा पर और शिशु बालिका हत्या इसने बैन कर दी थी, ठीक है। बात करते हैं सती प्रथा के बारे में। आप बिल्कुल जानते हैं ये एक ऐसी कुप्रथा थी जिसमें जो है एक विधवा स्त्री को उसके पति के साथ जो है जला दिया जाता था, ठीक है। ऐसी जो प्रथा थी वो सती प्रथा थी। अब देखिए इसके बारे में क्या है कि ये एक ऐसी विडंबना ही कहेंगे, एक भारतीय समाज में इस प्रकार की कुप्रथाएं थी उस टाइम पे। अब जो स्त्री होती थी विधवा, कुछ लोग तो जो है स्वेच्छा से ही जल जाते थे, लाइक कि अब वो क्या करेंगे संसार में कुछ नहीं है। लेकिन कुछ ऐसी स्त्रियां थी जो जीना चाहती थी, उनको ज़बरदस्ती जबरन जो है इस कुप्रथा का शिकार बना दिया जाता था। उनको जो है नशीली नशीले पदार्थ पिला दिए जाते थे, ठीक है, जिन्हें उन्हें बिल्कुल होश नहीं है अब उनके साथ क्या हो रहा है, ठीक है, वो हंस रही हैं, रो रही हैं, इधर उधर पटक रही हैं, बस जा रही हैं, उन्हें जला दिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें होती थी उस टाइम पे। उन्हें जो है पति के ऊपर, ठीक है, पति के साथ बिठा दिए जाएगा, बिल्कुल नशे की हालत में है वो अभी, और कच्चे जो बांस होते थे उनके बिल्कुल कस के बांध देते थे ताकि अगर जैसे जलेगी तो ठीक है भाई, अब वो भागेगी, ठीक है, चिल्लाएगी, रोएगी, तो वो हिल ना पाए, उसको बिल्कुल बांध देते थे। साथ ही साथ जो राल वगैरह घास पास ऐसे घास फूस वहाँ पे ऐसे कर देते थे कि जिससे जो है धुआं धुआं हो जाता था, और अगर वो जलेगी तो चिल्लाएगी, उसकी जो प्रताड़ना है, जो यंत्रणा है, वो उसे कोई देख ना पाए, इस वजह से वहाँ पे, और उसकी चीख पुकार कोई सुन ना पाए, तो ऐसे ढोल दमाऊ खूब ज़ोर ज़ोर से बजा दिए जाते थे और उसको मार दिया जाता था। देखिए ऐसी विभत्स, ठीक है, ब्रूटल यहाँ पे ऐसा सीन होता था। तो विलियम बेंटिक के टाइम तक जो है ये चीज़ें चल रही थी, और फाइनली जो है बेंटिक ने इस पर जो है बैन लगाया था, ठीक है। तो यह इंपॉर्टेंट है, सती प्रथा इस प्रकार की कुप्रथाएं यहाँ पर भारतीय समाज में बिल्कुल विद्यमान थी। आप देख सकते हैं फिगर में क्या हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। एनीवेज नेक्स्ट देखिए कुछ और बातें इसके बारे में। टाइम है अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा के खिलाफ कानून बनाकर धारा सत्रह के तहत विधवाओं के सती होने को अवैध घोषित किया था, ठीक है। ये डेट अपने आप में इंपॉर्टेंट है, कौन सी डेट है? अठारह सौ उनतीस, सती प्रथा इसी साल में जो है बैन हुई थी, ठीक है, इस पर प्रतिबंध लगाया था। अब देखिए ये बिल्कुल याद रख सकते हैं, अठारह सौ का टाइम तो ठीक है, अठारह सौ में ये सारी चीज़ें चल रही है, लास्ट के टू डिजिट्स याद रखने हैं, ओके राइट। अब देखिए सती प्रथा में होता क्या था, विधवा स्त्री और उसके मृत पति दोनों को जला देंगे, मृत पति और उसकी विधवा स्त्री दोनों को जला देंगे। मैंने क्या कहा, दोनों को इसमें क्या करेंगे, जला देंगे। तो दो और नौ, ठीक है, अठारह सौ अपने आप आगे लगा देंगे, तो याद हो गया दोनों, ये डेट हमें बिल्कुल याद हो गई, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट देख सकते हैं, देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट को ध्यान देंगे। सती प्रथा के उन्मूलन में बेंटिक को सहायता जो मिली थी वो Raja ram mohan ray के द्वारा मिली थी। बिल्कुल इसमें सबसे बड़ा योगदान यहाँ पर Raja ram mohan ray का था। इन्होंने बिल्कुल प्रयास किए, कदम कदम पे प्रयास किए। इनके भाभी जी के साथ ऐसा हुआ था तो इन्होंने कसम खा ली थी कि अब आगे जो है किसी के साथ नहीं होने दूंगा और इस कुप्रथा को बिल्कुल हटा दूंगा मैं। तो ऐसी बात इन्होंने जो है ठानी थी अपने मन में, तो जो है और फिर फाइनली जो बेंटिक जो गवर्नर जनरल बना तो उसके टाइम पे ये बिल्कुल जो है कम्प्लीटली बैन हो गई थी। नेक्स्ट बात करते हैं देखिए ठगी प्रथा के बारे में। सती प्रथा पे बैन था, साथ ही साथ ठगी प्रथा पे भी बैन लगाया था विलियम बेंटिक ने। अब ठगी प्रथा क्या होती थी देखिए, इसमें जो है अच्छा समाप्त कब किया था, 1830 में। उनतीस में सती प्रथा को समाप्त किया था तो 1830 में ठगी प्रथा को समाप्त कर दिया था विलियम बेंटिक ने। अब इस प्रथा में क्या होता था, कुछ गैंग ऐसी होती थी जो लोगों को ठग देते थे, मार देते थे, हत्या कर देते थे। वो अपना धर्म मानते थे कि हम तो हैं ठग हैं, इस तरीके के है ना, तो ठग्स ऑफ हिंदुस्तान ऐसे तो सुना होगा आपने, मूवी आई थी तो वैसे वाले मतलब वो ऐसा कुछ सीन था, ठीक है, ठगों का।
और देखिए ठगी प्रथा के उन्मूलन में जो है, उन्मूलन होता है जड़ से उखाड़ फेंकना, तो बेंटिक को यहाँ पे सहायता मिली थी कर्नल स्लीमन के द्वारा। कर्नल स्लीमन ने जो है ठगी प्रथा को यहाँ पे जो है उखाड़ फेंकने में मदद की थी बेंटिक की, और बेंटिक ने इस पर भी जो है फाइनली 1830 तक बैन लगा दिया था। अब देखिए विलियम बेंटिक से एक और फैक्ट हम जो है इस तरीके से निकाल सकते हैं। हमने कहा विलियम, हमने क्या कहा विलियम, और विलियम से हम कहेंगे वाले हम, विलियम वाले हम, विलियम बेंटिक विलियम वाले हम। अच्छा वाले हम कौन हो, कौन हो भाई तुम, ठीक है। अब हमने कहा कि उत्तरदायित्व वाले हम, ऐसे, ठीक है। तो एक फैक्ट यहाँ से भी निकल सकता है कि विलियम ने भारतीयों को उत्तरदायी पदों पर नियुक्त किया। उत्तरदायी पद होता था लाइक जनता के प्रति उत्तरदायित्व, ठीक है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक ऊंचा पद जो होता था वहाँ पर भारतीयों को भी एक तरीके से नियुक्त किया गया था Lord विलियम बेंटिक के टाइम में। इसको कैसे रिलेट किया हमने, हमने कहा विलियम विलियम वाले हम, वाले हम, वाले हम, क्या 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 हो तुम, तो हमने कहा कि उत्तरदायित्व वाले हम, तो उत्तरदायी पदों पर नियुक्ति यहाँ पर भारतीयों को मिलती थी उस टाइम पे, ठीक हो गया। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, इसी के समय में मैकाले की अनुशंसा पर अंग्रेजों को सॉरी अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया, ठीक है, किसमें, मैकाले के ही समय में, इसी के समय में मैकाले की अनुशंसा पर। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं, अब ये इसी के बारे में रिलेटेड है। वो जो Charter act आया था ना 1833 में, उसमें कानून बनाने के लिए Governor general की परिषद में एक विधि सदस्य को सम्मिलित किया गया था, ऐसा प्रावधान था। तो इस तरह मैकाले जो है पहला विधि सदस्य यहाँ पे सम्मिलित हुआ था, ठीक है, ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। तो इसने क्या किया था मैकाले ने, तो मैकाले के द्वारा ही तब कानून का वर्गीकरण भी किया गया था, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। उसको विधि सदस्य बना दिया गया था, तो ये Charter act के बाद ही हुआ था। और साथ ही साथ अंग्रेजी को जो है उच्च शिक्षा का माध्यम तो उस टाइम पे इसी ने ही जो है सुझाव दिया था और बेंटिक ने उसको बना दिया था। ऐसे कुछ प्रावधान यहाँ पे हैं, ऐसी कुछ बातें हैं। बेंटिक ने फिर एक और पॉइंट यहाँ पे है कि बेंटिक ने कलकत्ता में मेडिकल कॉलेज कलकत्ता में मेडिकल कॉलेज की स्थापना की थी, और कब की थी, 1835 में की थी बेंटिक ने कलकत्ता में मेडिकल कॉलेज की स्थापना की थी। अब देखिए जो पहला पॉइंट है ये वाला है ना, अंग्रेजी शिक्षा वाला, और ये वाला पॉइंट, इसको हम जो है याद रखेंगे। कैसे याद रखेंगे, देखिए अब जो है विलियम बेंटिक की बात चल रही है, ठीक है। तो अब जितने भी हम Governor general करेंगे साथ ही साथ कुछ लाइंस, ठीक है, उनके नाम के साथ लाइंस को रिलेट करेंगे। तो कैसे करेंगे, देखिए जैसे विलियम बेंटिक का ना, तो विलियम बेंटिक से जो लाइन याद करनी है वो क्या याद करनी है, देखिए विलियम मैं काला वो गोरी अंग्रेज, मिलो तो चलें कल मेडिकल कॉलेज, ठीक है, ये विलियम के बारे में। तो विलियम बेंटिक जब भी आप इसको पढ़ेंगे तो ये लाइन याद आनी चाहिए। तो विलियम मैं काला वो गोरी अंग्रेज, मिलो तो चलें कल मेडिकल कॉलेज, एक दो बार तीन बार चार बार बोलेंगे याद हो जाएगा, ठीक है। तो मैं काला मैं काले है ना, वो गोरी अंग्रेज, अंग्रेज से अंग्रेजी शिक्षा, ठीक है, इसको जो है भारत में उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी को बना दिया गया था, ठीक है, मैकाले की ही अनुशंसा पर। तो मिलो तो चलें कल, कल से आप कहेंगे कि कलकत्ता, कलकत्ता का मेडिकल कॉलेज स्थापित किया था विलियम बेंटिक ने। देखिए ये दो पॉइंट याद हो गए, यहाँ से रिलेट कर लेंगे, ठीक है।
अब नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं विलियम बेंटिक के बारे में। देखिए सारी चीज़ें कवर कर लिया हमने। अब इसके बाद जो गवर्नर जनरल बनेगा वो बनेगा Charles Metcalfe. अब मेटकॉफ के बारे में जो इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे बनता है वो ये कि इसका कार्यकाल वैसे तो एक साल का ही है, ठीक है, छोटा कार्यकाल है, लेकिन एक साल के कार्यकाल में इसने जो है प्रेस पर से नियंत्रण हटा दिया था, इसलिए इसको भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है। तो भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? मेटकॉफ को कहा जाता है, ठीक है। मैट मुक्ति, मैट मुक्ति, मैट मुक्ति, मैट मुक्ति, ठीक है, मेटकॉफ मुक्तिदाता, भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता। इसके बाद जो गवर्नर जनरल बनता है वो बनता है यहाँ पे Lord Auckland. अब ऑकलैंड से रिलेटेड कुछ लाइन इसके नाम के साथ ही हम रिलेट करेंगे। देखिए, आकर तीनों रोड से अफगान डॉक्टरों को जारी विदेशी फरमान। मैंने क्या कहा? ऑकलैंड, ऑकलैंड से मैंने आक आक आकर ले लिया, आकर तीनों रोड से अफगान डॉक्टरों को जारी विदेशी फरमान। तो मैंने यहाँ पे तीनों कहा है, तीनों यानी कि तीन नौ, ठीक है। अब देखिए कौन कौन से पॉइंट यहाँ पे बन रहे हैं। पहला पॉइंट तो यहाँ पे ये बन रहा है कि आकर तीनों रोड से अफगान, तो रोड से हमने यहाँ पर रिलेट किया कि कलकत्ता से दिल्ली तक ग्रैंड ट्रंक रोड की मरम्मत करवाने वाला Lord Auckland था। और कब कराया था? मैंने कहा तीन नौ, ठीक है, अट्ठारह सौ तीन, अठारह सौ उनतालीस का टाइम हो जाएगा, eighteen hundred and thirty nine, simple, ठीक है। अब जो है यहाँ पे देखिए नेक्स्ट अफगान भी है, तो इसी के समय में प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध हुआ। अंग्रेजों की बात चली है तो आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था। कब हुआ था? ये भी अठारह सौ उनतालीस में हुआ था, थर्टी नाइन है ना। आकर तीनों रोड से अफगान, तो रोड ले लिया, अफगान ले लिया। एक और बात है वो ये है कि डॉक्टरों को जारी विदेशी फरमान, यानी कि इसी के समय में भारतीयों के लिए डॉक्टरी की पढ़ाई के लिए विदेश जाने की अनुमति ब्रिटिश संसद ने प्रदान की थी। किसके टाइम में? Lord Auckland के टाइम में। देखिए सारे पॉइंट्स यहाँ पे इस तरीके से याद करने हैं, ठीक है, लाइंस याद रखनी है। Lord Auckland, हमने कहा कि आकर तीनों रोड से फरमान, डॉक्टरों को जारी विदेशी फरमान। चलिए ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। इसके बाद जो गवर्नर जनरल बनेगा वो बनेगा Lord Ellenborough, ठीक है, एलिनबरो। अब देखिए एलिनबरो में अगर आप नौ हटा देंगे तो ये बन जाएगा लिबरो, यानी कि लेबर, लेबर, लेबर का साउंड आ रहा है थोड़ा सा, तो बिल्कुल यहाँ से कनेक्ट होगी एक बहुत ही बढ़िया चीज़। और वो क्या है कि हमने कहा कि लेबर सिंध के चरते, <clears throat> ठीक है, हमने कहा लेबर सिंध के चरते। अब यहाँ से क्या क्या बात है देखिए, दास प्रथा का उन्मूलन करने वाला Lord Ellenborough था, ठीक है। लेबर, लेबर यानी कि जो दास लोग हैं वो लेबर ही तो करेंगे, लेबर लोग होंगे वो, है ना, ऐसे। तो दास प्रथा का उन्मूलन इसी के समय में हुआ। कब हुआ? 1843 में हुआ और एक्ट 5 के द्वारा। अब देखिए 1843 यहाँ पे आया 4 3, मैंने, मैंने कहा क्या था, चरते, चरते कहा ना, चरते यानी कि 4 3 चरते, तो ये हो गया 1800 का टाइम अपने आप आगे लगा देंगे तो 1843 में कौन चलते? दास, लेबर लोग चलते। तो दास प्रथा का उन्मूलन एलिनबरो के द्वारा हो जाएगा। लेबर से एलिनबरो को भी हम कलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, कनेक्ट कर लेंगे इस तरीके से।
साथ ही साथ देखिए एक और इंपॉर्टेंट यहाँ पे बात अभी आई थी कि सती प्रथा का उन्मूलन कब हुआ। अब देखिए सती प्रथा में हमने कहा कि सती प्रथा में होता क्या था कि उसके मृत पति और उसकी जो पत्नी थी उन दोनों को जला दिया जाता था। दो नौ है ना, अट्ठारह सौ लगा देंगे तो अट्ठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का उन्मूलन किया Lord William Bentick ने, जिसमें सहायता की थी Raja ram mohan ray ने। साथ ही साथ देखिए दास प्रथा का उन्मूलन, दास लोग क्या होते हैं, लेबर, लेबर लोग क्या करते हैं, चरते हैं, तो चार तीन अट्ठारह सौ देखिए, ठीक है, हमने कहा दास प्रथा का उन्मूलन यानी कि लेबर लोग, तो लेबर यानी कि एलिनबरो को कनेक्ट कर लेंगे। इस तरीके से चीज़ें याद करनी है, ठीक है। आई होप आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी। नेक्स्ट देखिए, अच्छा हमने कहा कि लेबर सिंध के चलते, अब सिंध देखिए आंग्ल अफगान युद्ध समाप्त हो गया है और सिंध को फाइनली ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया, और ये टाइम चल रहा था अट्ठारह सौ तैंतालीस, यही वाला, ठीक है, चरते चार तीन वाला, ठीक है। अब क्या हुआ कि आंग्ल अफगान युद्ध जो चल रहा था उसको वो समाप्त हो चुका था, और ये जो अठारह सौ तैंतालीस का टाइम आया तो इसमें फिर जो है सिंध को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया था, और ये हुआ था Lord Ellenborough के ही टाइम में हुआ था। इसके बाद जो Governor general यहाँ पे बनेगा वो कौन बनेगा, वो बनेगा लॉर्ड हार्डिंग। लॉर्ड हार्डिंग बनेगा। अब इसके बारे में इससे रिलेटेड एक बात हम याद रखेंगे, एक लाइन, वो क्या है कि हार्ड एंड सेक्सी वायरल नर, ठीक है, हार्डिंग से हार्ड, हार्ड से हार्ड एंड सेक्सी वायरल नर। अब देखिए सेक्सी, अब देखिए हार्ड एंड सेक्सी वायरल नर कह दिया, तो ये देखिए ये एक बिल्कुल मस्कुलर एक बंदा है, नर है, ये वायरल हो गया है, ठीक है। कैसे, सेक्सी, सेक्सी से हम यहाँ पर रिलेट करेंगे सिख को, सेक्सी सिख, ठीक है। तो इसके काल में महत्वपूर्ण घटना यह है कि प्रथम आंग्ल सिख युद्ध हुआ। कब हुआ, 1845 में हुआ, ठीक है, ये वायरल हो गया, ठीक है, इस तरीके की बात। और नर से हम कहेंगे कि इसने नरबलि प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था, किसने, लॉर्ड हार्डिंग ने। कैसे रिलेट किया है, हार्ड एंड सेक्सी नर, सेक्सी से हमने सिख युद्ध जो कि हार्डिंग के टाइम हुआ, और नर यानी नरबलि, एक इस प्रकार की नरबलि की प्रथा पर भी प्रतिबंध लगाया था लॉर्ड हार्डिंग ने। तो इस तरह यह कुछ वायसराय जो है सारी चीज़ें हमने कवर की ट्रिक्स के थ्रू, जितने भी इंपॉर्टेंट है। लूसेंट की बुक अगर आप उठाएंगे, रिवीजन करेंगे तो सारी चीज़ें अब आपको वहाँ पे क्लियर होंगी। आज की वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आया तो बिल्कुल लाइक एंड शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है चैनल को। बाकी इतना ही, आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This was Priyank, thanks for watching.